Hello friends, welcome to our channel crypto with Vishal. आज के वीडियो में गाइस एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं और I guess बहुत इंपॉर्टेंट है इस चीज़ को अभी बात करना और इस चीज़ को रियलाइज़ करना। पिछले कुछ दिनों से कई चीज़ों को मैं खुद से भी समझने की कोशिश कर रहा हूँ, स्पेसिफिकली जब से यूएस का जो बैंकिंग सेक्टर का क्राइसिस आया है यहाँ पे, क्या उसके बाद bitcoin से या फिर क्रिप्टो करेंसी से हम लोग आने वाले फ्यूचर में क्या उम्मीद करके रख सकते हैं, क्या होगा, इन सब चीज़ों को इसके बारे में आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे। एक चीज़ मैं गाइस बोलना चाहूँगा आपको कि सबसे पहले क्रिप्टो इनसाइट्स चैनल पे हमने एक वीडियो किया था आज से करीब तीन महीने पहले, जब crypto with Vishal channel terminate हो गया था। यहाँ पे मैंने आपको ये बताया था कि जो bitcoin है या फिर हम लोग अगर मनी के बारे में बात करते हैं, कैसे वो धीरे धीरे आई, कैसे चीज़ें इवेल्युएट हुई। तो प्लीज़ इस वीडियो को एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, पंद्रह मिनट का वीडियो है, फास्ट फॉरवर्ड करिए क्योंकि इस वीडियो से बहुत कुछ आप लोगों को समझ में आएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे भी मैं इसका लिंक दे दूंगा, वहां से आप इसे एक बार ज़रूर देखिएगा। इसके अलावा Crypto with Vishal पे करीब छः दिन पहले एक वीडियो किया था जहां पे बात करी थी bitcoin के प्राइस की अगले नब्बे दिन के अंदर वन मिलियन डॉलर पे यहाँ पे पहुंचने की। balaji ने बेसिकली ये चीज़ बोली थी, तो इसके बारे इसके बारे में भी थोड़ा सा आज के वीडियो में जो है डिस्कस यहाँ पे करेंगे। इन सब चीज़ों से पहले एक और चीज़ वो ये है कि bitcoin का प्राइस अभी जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ये प्राइस है इसका सत्ताईस हज़ार पाँच सौ चालीस। मैं क्यों इस चीज़ को मेंशन यहाँ पे कर रहा हूँ, क्योंकि ये जो प्राइस हम लोग आज बात कर रहे हैं ना सत्ताईस हज़ार पाँच सौ चालीस, आने वाले कुछ टाइम बाद, मुझे नहीं पता कुछ टाइम कितने, एक साल बाद, दो साल बाद, अगर ये आप वीडियो दोबारा देखेंगे ना तो ये प्राइस के बारे में ज़रूर हमें पता होना चाहिए। सत्ताईस हज़ार पाँच सौ चालीस अभी बीटीसी का प्राइस जो है यहाँ पे यूएसडीटी के पेयर में यहाँ पे चल रहा है। तो ये जो वीडियो में भी हमने बात करी थी क्रिप्टो इनसाइट्स में जो भी वीडियो बनाया था, तो bitcoin कैसे आया था। जब भी ग्लोबल लेवल पे हम लोग इकॉनमी की बात करते हैं, पास्ट हिस्ट्री में रिसेशन आया है, इन्फ्लेशन हुआ है, कुछ भी अगर वो टाइम पे हुआ है तो हमेशा से जो डॉलर है उसने बचाया है इकॉनमी को। क्योंकि हम लोग जानते हैं वर्ल्ड लेवल पे अगर हम लोग बात करें तो जो ग्लोबल लेवल पे जिस करेंसी को माना जाता है आज की डेट में, वो माना जाता है डॉलर को। लेकिन जो ये यूएस में क्राइसिस आए हैं, इस इन चीज़ों की वजह से कहीं ना कहीं वो जो डॉलर का अस्तित्व है वो अपने आप में जो है यहाँ पे खतरे में पड़ गया होगा। अगर आप, और ये चीज़ें मैं इसलिए भी आपको बोल रहा हूँ क्योंकि पिछले एक हफ्ते में बहुत सारे रिसर्च करी है मैंने, बहुत सारे आर्टिकल वहाँ पे करे हैं। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आने वाले टाइम में, और एक चीज़ और मैं क्लियर कट आपको बोलना चाहता हूँ कि ये जो नब्बे दिन की बात हुई थी ना, ये मैं क्यों, क्योंकि कई लोगों ने क्वेश्चन करे हैं कि यार ये क्या वीडियो जो बनाया था एक्चुअल में ये होगा। देखिए, जो balaji ने बोला था नाइन्टी डेज़ में वन मिलियन डॉलर पहुंचने का, वो इम्पॉसिबल है, वो नहीं पहुंच सकता। तो क्वेश्चन ये आता है कि balaji ने ऐसा क्यों करा। फिर देखिए, ये ना गेम था अवेयरनेस का।
वो चाहते ये थे कि इस चीज़ को फैलाया जाए, वो ये चाहते थे कि जो वो सोच रहे हैं उस चीज़ को आगे बढ़ाया जाए। उन्हें भी पता था वन मिलियन डॉलर नहीं जाने वाला है किसी भी हालत में, लेकिन ये जो उन्होंने स्टेप उठाया ये था एक अवेयरनेस के लिए, लोगों को बताने के लिए इस चीज़ के बारे में कि क्या चल रहा है इस दुनिया में। तो जो इस हम बात कर रहे हैं ना, इस दुनिया में क्या चल रहा है, उसमें सबसे बड़ा जो इम्पोर्टेंट इश्यू चल रहा है अभी वो ये है कि क्राइसिस के बाद जो बैंकिंग सेक्टर में हो रहे हैं, डॉलर जो मैंने पहले भी बोला, कहीं ना कहीं उसकी जो पोजीशन है, जिस जगह पे डॉलर था वो चीज़ अपने आप थोड़ा पहले से हल्की हो गई है। अब गेम ये है कि अगर डॉलर नहीं तो क्या। देखिए आज की डेट में अगर हम लोग माने तो टोटल चार ऐसी करेंसीज हैं जो वर्ल्ड लेवल पे चल सकती हैं। पहले नंबर पे डॉलर खुद है। ऐसा नहीं है कि जो मैं चीज़ें आपको बोल रहा हूँ ये अगले दस दिन में बीस दिन में होने वाली है, इनमें सालों लगने वाले हैं। हो सकता है हम लोग आज तेईस में बैठे हैं, हम लोग अट्ठाईस में तीस में इन चीज़ों को होता हुआ देखें, लेकिन डॉलर का कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो चीज़ें थोड़ी डगमगाई हैं। अब डॉलर नहीं तो क्या, टोटल चार चीज़ें। पहले नंबर पे डॉलर है, दूसरे नंबर पे आता है युआन, चाइनीज़ करेंसी जो है चाइनीज़ युआन, उसके बारे में बात कर रहा हूँ। थर्ड नंबर पे है गोल्ड, और फोर्थ नंबर पे जो चीज़ है आज की डेट में वो आती है यहाँ पे bitcoin. अब इसमें गोल्ड ऑटोमेटिकली हट जाता है क्योंकि गोल्ड से बहुत सारी चीज़ें नहीं हो सकती। अब गोल्ड से क्या हो सकता है, bitcoin से क्या नहीं हो सकता, इसके लिए ना यार आप एक बार ये वाला वीडियो देखोगे आपको क्लियर हो जाएगा। और गोल्ड भी क्यों मैं बोल रहा हूँ वो चीज़ आपको इस वीडियो समझ में आ जाएगी। अगर हमने वो दोबारा स्टार्ट कर दिया तो वीडियो जो है बहुत लंबा हो जाएगा। तो टोटल कुल मिला के तीन चीज़ें बचती हैं, यूएसडीटी, चाइनीज़ जो मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ आपको युआन वो, और दूसरी चीज़ यहाँ पे bitcoin. अब एक छोटी सी चीज़ आप समझिए, मैं india की बात करता हूँ। चलिए आज की डेट में इंडियन गवर्नमेंट क्या बोल रही है? इंडियन गवर्नमेंट बोलती है कि भाई हम लोग cryptocurrency को नहीं मानेंगे। आप एक बात समझिए, आने वाले टाइम में अगर डॉलर हट गया तो गवर्नमेंट के पास क्या रहेगा? क्या वो चाइनीज़ करेंसी जो है उसको मानेगी कि भाई ठीक है हमारे लिए अभी अब यही स्टैंडर्ड है, हम चीज़ें सारे उसके अकॉर्डिंग है, या bitcoin को करेगी? देखिए जो हालात है ना वो चाइनीज़ करेंसी को तो कभी एक्सेप्ट नहीं करेगी, पूरा मामला घुमा दिया जाएगा और cryptocurrency आ जाएगा। तो आज ये वीडियो जब मैं बना रहा हूँ, हम लोग 2023 मार्च में हैं अभी, और डेट भी मैं बता दूँ क्योंकि हो सकता है फ्यूचर में कभी ये डेट के बारे में बात हो, तो आज 26 तारीख है, 26 मार्च 2023। देखिए अगर हम लोगों ने ना जनवरी में इन सब चीज़ों के बारे में भी बात करी होती या इवन फरवरी में भी बात करी होती तो ये चीज़ें थोड़ी अटपटी लगती सुनने में कि इंडियन गवर्नमेंट आने वाले टाइम में cryptocurrency को एक्सेप्ट करेगी। पर आज अगर आप मेरे से बात करोगे ना तो चीज़ें बहुत ज़्यादा बदल गई हैं बैंकिंग क्राइसिस के बाद। सतोशी नाकामोटो ने जब 2009 में bitcoin को बनाया था 2008 के क्राइसिस के बाद, तो उन्होंने इसीलिए बनाया था क्योंकि उन्होंने अपने जब भी उनके जो ईमेल्स हैं, थ्रेड हैं, ब्लॉग्स हैं, उन्होंने क्लियर चीज़ें बोली हैं यहाँ पे कि बैंकिंग सिस्टम जो है वो आने वाले टाइम में ज़रूर ख़त्म होंगे, ज़रूर क्रैश होंगे, और वो टाइम पे एक ही चीज़ होगी जो बचाएगी उसे और उसका नाम होगा bitcoin. खैर bitcoin के बाद बाकी की भी क्रिप्टो करेंसी आ गई, वो एक सेपरेट चीज़ है, लेकिन क्रिप्टो करेंसी आके जो है बचाएगी इन सब चीज़ों को। अब बात यह है कि india ने तो चलो आने वाले टाइम में अगर bitcoin को मान लेगा, लेकिन वर्ल्ड लेवल पे क्या होगा? तो यहाँ पे ना अब बात ये नहीं बची है कि आपका, आपकी कंट्री क्या समझ रही है इस चीज़ को, कि कंट्री अपनी करेंसी लाना चाहती है या कोई डिजिटल करेंसी लाना चाहती है या, या सीबीडीसी लाना चाहती है। बात है कुल मिला के आपके बिलीव की। अब इस बिलीव में कई कंट्रीज आने वाले टाइम में ऐसी आएंगी जो क्रिप्टो करेंसी को बिलीव करेंगी और कई कंट्रीज ऐसी आएंगी जो किसी दूसरी करेंसी को बिलीव करेगी। एल सैल्वाडोर हमारे वहाँ पे एक एग्जाम्पल है, ब्राज़ील हमारे यहाँ पे एग्जाम्पल है, और भी कई कंट्रीज़, बड़ी कंट्रीज़ हमें डेफिनेटली आने वाले टाइम में देखने को मिलेंगी जो bitcoin को, हो सकता है कोई और भी क्रिप्टो करेंसी वहाँ पे आए, लेकिन बात अभी क्रिप्टो करेंसी की है, मे बी bitcoin हो सकता है, ईथर हो सकता है यहाँ पे, पॉलीगॉन हो सकता है यहाँ पे, वो किसको एक्सेप्ट करेंगे वो नहीं पता, पर हाँ डेफिनेटली क्रिप्टो करेंसी को वो वहाँ पे लेके आएंगे। तो गेम जो अभी है ना गाइज, वो बिलीव का है। अगर आप क्रिप्टो करेंसी पे बिलीव करते हो तो सब कुछ ठीक है, और अगर आप क्रिप्टो करेंसी पे बिलीव नहीं करते तो आप बोलोगे यार ये बेकार की चीज़ है। तो गेम जो है वो बहुत ज़्यादा बदल गया है। पहले एक इंडिविजुअल के बेस पे चीज़ें थी, पर आने वाले टाइम में आपको कंट्री लेवल पे ये चीज़ों को इम्प्लीमेंट होता हुआ दिखाई देगा, और वो रीज़न है उसका यूएस का बैंकिंग सेक्टर धीरे धीरे जिस तरीके से कोलैप्स हो रहा है। फेड बोल रहा है कि हम लोग दो ट्रिलियन का फंड देंगे, इवन फेड ने तो यहाँ तक बोल दिया कि हम दो ट्रिलियन का प्रिंटिंग करने वाले हैं। उस प्रिंट के बाद अलग जो मार्केट में आएगा, इन्फ्लेशन बढ़ेगा, फिर और रिसेशन आएगा। उन सब चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए एक ही तरीका है, वो है फ़िलहाल के लिए यहाँ पे bitcoin. अब मैं बात करता हूँ जो balaji ने यहाँ पे बोला था, ये जो balaji का कंटेंट था जो इन्होंने यहाँ पे ट्वीट किया था और वो अभी भी इस चीज़ पे लगे हुए हैं, वो सारा का सारा इसी बिलीव के पीछे था, जो उनका बिलीव है यहाँ पे, उनका या बाकी और लोगों का भी जो बिलीव है यहाँ पे। हम लोग बिलीवर हैं यहाँ पे क्रिप्टो करेंसी के। अगर आप मेरा वीडियो अभी देख रहे हैं तो डेफिनेटली आप बिलीव करते हैं क्रिप्टो करेंसी पर, और अगर आप बिलीव करते हैं तो डेफिनेटली हंड्रेड एंड वन परसेंट, कभी भी मैं पास्ट में इस चीज़ को इस तरीके से नहीं बोलता था हंड्रेड एंड वन परसेंट, लेकिन अगर आप चीज़ों पर रिसर्च करोगे, अगर आप पढ़ोगे तो ये हंड्रेड एंड वन परसेंट है। फ्यूचर जो क्रिप्टो करेंसी का है वो बहुत अलग होने वाला है। मैं डिजिटल अगर मीडियम की बात करूं, आज से मोबाइल्स के बारे में अगर हम लोग बात करें, आज से पंद्रह साल पहले जितना एवोल्यूशन हुआ है डिजिटली चीज़ों का या ऑनलाइन चीज़ों का, उतना सौ साल में नहीं हुआ था। कई लोग बोलेंगे यार सौ साल पहले तो इंटरनेट भी नहीं था, पर ओवरऑल भी अगर आप चीज़ें देखोगे तो बहुत जल्दी जल्दी चीज़ें बदली हैं। यही चीज़ आपको होते हुए bitcoin में, क्रिप्टो करेंसी में आने वाले टाइम में दिखाई देगी। आज भी हम लोग अगर क्रिप्टो करेंसी की बात करते हैं तो हम लोग बहुत नए हैं। इवन हम लोग ब्लॉकचेन की बात करते हैं, हम लोग वेब थ्री की बात करते हैं, एक ऐसी इंडस्ट्री है जिसको आए हुए मात्र तेरह से चौदह साल हुए हैं यहाँ पे। उसमें भी इनिशियल डेज तो हमारे ऐसे ही निकल गए थे, इसी चीज़ में निकल गए कि ये आज भी बात करते हैं हम लोग ये स्कैम है नहीं है, पर इनिशियल डेज तो पूरे इस चीज़ को समझने में लग गई कि स्कैम है। आज जाके पिछले चार पाँच साल में इतना डेवलपमेंट हुआ है यहाँ पे वेब थ्री के अंदर ब्लॉकचेन का, उतने पिछले आठ साल में नहीं हुआ। तो यही चीज़ आपको आने वाले टाइम में दिखाई देगी। इन शॉर्ट बात यह है कुल मिला के कि आने वाला टाइम cryptocurrency के लिए बहुत अलग होने वाला है। balaji ने यहाँ पे वन मिलियन डॉलर की बात करी है, पर अगर कंट्रीज़ ने इसको एडॉप्ट करना स्टार्ट कर दिया तो शायद ये जो वन मिलियन का नंबर है ये भी हम लोगों को आज सुनने में बहुत बड़ा लग रहा है। दो हज़ार सत्रह में मैंने अगर आपको bitcoin का प्राइस पचास हज़ार जाने की बात करी होती तो कई लोग उस चीज़ पर भी हंसते। सेम चीज़ आज है, आज हम लोग एक मिलियन का नंबर सुन के अचंभे में आ रहे हैं। इसमें एक चीज़ और गाइज याद रखिएगा आप, अब आप ये लॉजिक से मत आइएगा कि bitcoin का प्राइस अगर इतना चला जाएगा तो हर ऑल्ट कॉइन का चला जाएगा, वो अलग गेम है। हम लोग यहाँ पे जो बड़ी cryptocurrency है स्पेसिफिकली जो मैं डिस्कस कर रहा हूँ ना आज आपसे, वो bitcoin के लिए यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ। तो ऐसा नहीं है कि आप सोचिए यार मैं अभी मीम कॉइन खरीद लेता हूँ, घर बेच के, घर बार बेच के, किडनी बेच के, और bitcoin बढ़ेगा तो उसके कंपेरिजन में ऑल्ट कॉइन भी बढ़ेगा, वो सेपरेट चीज़ है। वो ऑल्ट कॉइन रहेगा नहीं रहेगा मुझे नहीं पता, पर bitcoin डेफिनेटली जो है वहाँ पे रहेगा। तो ये सारी चीज़ें जो हैं बहुत अलग तरीके से चल रही हैं ग्लोबल लेवल पे, बहुत सारे डेवलपमेंट हो रहे हैं, कई कंट्रीज़ आगे आ रही हैं, कुछ कंट्रीज़ ऐसा बोल रही हैं आज कि नहीं ये स्कैम है, हम लोग इसे नहीं मानेंगे, पर आने वाले टाइम में एक टाइम ऐसा आ जाएगा कि आपकी मजबूरी हो जाएगी, आपको एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। कुछ साल पहले तक लोग ऑनलाइन ट्रांसफ़र जो थे वो नहीं करते थे, लेकिन आज ऑनलाइन पेमेंट के बिना आपका दिन नहीं निकल सकता। अगर आप आज चाहते हैं कि नहीं मैं खाली कैश में पेमेंट करूंगा, आप नहीं कर सकते। यहाँ पे सेम ऐसी चीज़ आपको cryptocurrency के लिए, bitcoin के लिए होती हुई फ्यूचर में दिखाई देगी, जब bitcoin के बिना आपका जो, जो शायद ज़िंदगी जो चल रही है वो चल ही नहीं पाएगी। वो टाइम पे आज हमें एक मिलियन का नंबर सुन के अचंभा लगता है कि यार कैसी पागलों वाली बात कर रहे हैं, bitcoin एक मिलियन चला जाएगा। कई लोग उल्टा बोलते हैं, कई लोग तो बोल रहे हैं यार bitcoin तो ऑल टाइम हाई भी दोबारा नहीं बनाने वाला, सब खत्म हो चुका है। लेकिन आप नहीं समझ रहे हैं चीज़ें किस तरीके से चल रही हैं। अगर आप थोड़ा रिसर्च करें, जो कोलैप्स हो रहे हैं उसको देखें, वर्ल्ड लेवल पे क्या हो रहा है, अगर आप उसको समझेंगे ना तो आपको बहुत कुछ जो है यहाँ पे समझ में आएगा। तो ये एक वो चीज़ थी जो मुझे लगा इट्स अ हाई टाइम जो हमें डिस्कस यहाँ पे करनी चाहिए कि आने वाला टाइम किस तरीके से होने वाला है। एक चीज़ और गाइस यहाँ पे मैं ऐड करना चाहूँगा, ये सब इसलिए नहीं है कि मैं, मेरा क्रिप्टो का चैनल है यहाँ पे, मेरे को कई लोग यहाँ पे आ जाते हैं नहीं यार आप व्यूज़ के लिए बना रहे हो, ये it's a all believe game, ये आपके बिलीव का गेम है और बिलीव पे ही जो चीज़ें हैं वो चल रही हैं। अगर आप किसी एक चीज़ पे बिलीव करते हो, वही आदमी बोलेगा नहीं यार हम उस पर बिलीव नहीं करते। लेकिन ये बिलीव का जो सिस्टम था ना, ये अब एक अलग लेवल पे चल रहा है और उसका सबसे बड़ा रीज़न है यूएस में जो बैंकिंग सेक्टर का कोलैप्स हुआ है। और वही चीज़ बार बार मैं एक इंसान का नाम ले रहा हूँ और वो ले रहा हूँ balaji, क्योंकि पिछले सात दिन में अगर मैं बोलूँ ना, इस balaji के इस अपडेट के बाद जितना मैंने पढ़ा, जितना मैंने चीज़ें समझी, जितना ये जो क्राइसिस आए हैं ये क्यों समझने की कोशिश करी, उससे पहले के जो क्राइसिस आए थे वो क्यों समझ, वो समझने की कोशिश करी। एक चीज़ और जिसके साथ मैं वीडियो को ख़त्म करूँगा यहाँ पे, वो ये है कि पास्ट में जब भी इस तरीके के क्राइसिस आए थे, मैं 2008 की बात करूँ, उससे पहले की बात करूँ, वो टाइम पे डॉलर एक ऐसी करेंसी थी जो संभाल पाती थी सबको, स्टेबल कर पाती थी सबको। लेकिन अब सबसे बड़ा गेम ये है कि वो डॉलर का ही अस्तित्व अगर खतरे में आ गया तो फिर क्या आएगा। इस वजह से bitcoin जो है अब एक अलग जगह पे यहाँ पे जा रहा है। प्राइस में इन चीज़ों के बाद ऐसा नहीं है कि मैं ये आपको बोल रहा हूँ तो आपको अगले एक महीने के अंदर bitcoin पचास हज़ार जाता हुआ दिखाई दे जाएगा। एक टाइम है, वो टाइम जब निकलेगा, मुझे नहीं पता वो टाइम कब है। फ्रेंकली मैंने शुरू में ही आपको बोला था, हो सकता है आज ये चीज़ें कई लोग आएंगे यहाँ पे कमेंट करके चले जाएंगे, पर आज से छः सात साल बाद, सात आठ साल बाद, दस साल बाद जब ये वीडियो को आप दोबारा देखोगे, वो टाइम पे ये चीज़ का रियलाइजेशन होगा कि हाँ यार, उस टाइम पे जो बिलीव था आज की डेट में वो सही तरीके से प्रूफ हो गया। लेकिन ये नब्बे दिन वाली चीज़ प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल है। लेकिन हाँ, जो balaji ने यहाँ पे अवेयरनेस फैलाना चाहते थे, उस अवेयरनेस के लिए मेरा मानना है हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड जो है इनको जो है पॉइंट्स यहाँ पे मिलने चाहिए। पर फिर से बोल रहा हूँ, वन मिलियन इम्पॉसिबल है। इम्पॉसिबल का मतलब इम्पॉसिबल है अगले नब्बे दिन के अंदर। नब्बे में से भी सात आठ दिन तो ऑलरेडी यहाँ पे हो चुके हैं। ये मेरा मानना था गाइस, जो मैंने आप लोगों को बताया। आप लोगों को क्या लगता है, आप लोगों का क्या सोचना है, वो ज़रूर एक बार मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और अगर वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक करिएगा, और आसपास के लोग अगर कुछ नेगेटिव बोलते हैं तो उनको एक बार ज़रूर वीडियो शेयर करिएगा, उनको बोलिएगा एक बार देखो, समझो और अपना ओपिनियन जो है ज़रूर एक बार कमेंट बॉक्स में शेयर करो। Thank you friends.